हाँ, ये CoinDCX कैसे इंस्टॉल करना बता रहा हूँ आपको। सबसे पहले मोबाइल डाटा ऑन करेंगे, वाईफाई नहीं ऑन होना चाहिए। उसके बाद हम जो लिंक हमने आपको भेजा है व्हाट्सएप पे, उस लिंक के थ्रू ही इसको इंस्टॉल करना है। तो वो लिंक से ओपन करेंगे तो ये आपको प्ले स्टोर पे ले जाएगा। प्ले स्टोर पे आप पहुँचेंगे तो इंस्टॉल करिए उसको, और उसके बाद जैसे वो इंस्टॉल होना शुरू हो गया, इंस्टॉल हो जाएगा तो फिर ये ओपन का बटन हाईलाइट हो जाएगा। ओपन करेंगे हम उसको, सीधा CoinDCX की विंडो खुलेगी मेन। यहाँ पे ऑप्शन आएगा क्रिएट अकाउंट का, तो हम क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे। नाम डालेंगे एज़ पर पैन, जो आपके पैन में है सेम वैसा नाम नाम डालेंगे। उसके बाद ईमेल आईडी डालेंगे और नीचे पासवर्ड डालेंगे। तो मैंने नाम थोड़ा सा गलत कर दिया, ठीक कर रहा हूँ। और नीचे पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड में एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, एक न्यूमेरिक होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। इतना करेंगे तो ईमेल पे एक कोड चला जाएगा छः डिजिट का। तो मुझे ईमेल चेक करनी होगी यहाँ पे अपनी। मैंने जीमेल ओपन किया और उसको देख रहा हूँ, अभी मेल आई नहीं है। ये पुरानी मेल है जो दिख रही है आपको, अभी नई मेल आ जाएगी। ये मेल आ गई, इस पर ओटीपी है, मैं इसे खोल रहा हूँ। Eight double one five double eight O T P आ गया है, ये मैं यहाँ डाल दूँगा। इसको मैंने किया। उसके बाद वो मोबाइल नंबर पूछ रहा है, वहीं पे हमें मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर पे भी एक ओटीपी आएगा। मोबाइल नंबर का ओटीपी ऑटोमेटिकली उठा लेता है, अगर नहीं उठाता है तो हम मैनुअली डाल सकते हैं। उसने ऑटोमेटिकली उठा लिया और लॉगिन हो गया। अब यहाँ लॉगिन होने के बाद हमें ऊपर स्क्रॉल करना है स्क्रीन को, थोड़ा सा थोड़ा सा हम स्क्रॉल करेंगे ऊपर की तरफ और ऊपर थोड़ा सा। यहाँ पे देखिए do you have a code एक ऑप्शन होगा। यहाँ पर हमने कोड डालना है जो मैंने आपको व्हाट्सएप पे ही भेजा हुआ है, या जो भी मैं आपको बताऊँगा वो कोड आपने यहाँ डालना है। अभी मैंने यहाँ पे ये कोड बताया हुआ है तो मैं वो कोड डाल रहा हूँ यहाँ पे, AWJN2341। ये कोड मैं यहाँ यूज़ करूँगा ताकि मुझे हंड्रेड रुपीज़ के Bitcoin मिल जाए एज अ गिफ्ट। तो मैं जैसे यहाँ पे डालूँगा और अप्लाई करूँगा तो मुझे हंड्रेड रुपीज़ के Bitcoin मिलेंगे। मैं इसको वेरीफाई कर लेता हूँ एक बार। ठीक है, अप्लाई करता हूँ और देखिए सौ रुपये के Bitcoin ऐड हो गए हैं। अब मैं अभी इन्वेस्टमेंट पे क्लिक करूँगा तो ये मुझे दिखाएगा कि हाँ मेरे पास कितने Bitcoin हैं। ये देखिए Bitcoin के आगे हंड्रेड लिखा हुआ है और ऊपर डॉट पोर्टफोलियो वाली लिखी हुई है ये हंड्रेड रुपीज़। तो मेरे पास इतने के Bitcoin आ गए हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है मैं होम पे क्लिक करूँगा। नीचे नज़र आ रहा है जो होम पे जाने के बाद ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करूँगा। बैंक अकाउंट पे जा कर के मैं नाम ऑटोमेटिकली आ गया है, अपना अकाउंट नंबर डालूँगा।
यहाँ मैं अकाउंट नंबर डालूँगा और अकाउंट नंबर को दोबारा से एंटर करूँगा। उसके नीचे दोबारा पूछा है उसने वेरिफिकेशन के लिए, दोबारा मैं अकाउंट नंबर डाल रहा हूँ और उसके बाद सबसे नीचे आईएफएससी कोड डालना है मुझे अपना बैंक अकाउंट का। उसके बाद एक ओटीपी जाएगा मेरे मोबाइल पे, वो ओटीपी मैं यहाँ डालूँगा। तो ये मेरा लिंक हो गया है बैंक अकाउंट CoinDCX के साथ। मैं यहाँ पे पैसे इंस्टॉल डाल सकता हूँ और यहाँ से विड्रॉ भी कर सकता हूँ। अब जैसे ही ये मेरा ऐड हो जाएगा सक्सेसफुली, उसके बाद मैं ऐड मनी पे जाऊँगा और यहाँ पे अमाउंट डाल रहा हूँ। मेरे को सौ रुपये या एक सौ दो रुपये, एक सौ दो या एक सौ पाँच कुछ भी अमाउंट डाल सकते हैं। क्लिक करूँगा, ये वॉलेट का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा और फिर यहाँ फिर मोबी वॉलेट का ऑप्शन आएगा। मैं यहाँ पे जाके पे पे क्लिक करूँगा। आपके पास मोबीक्विक का वॉलेट है नहीं है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको सिर्फ मोबाइल नंबर डालना है अपना। ये अपने आप एज अ पेमेंट गेटवे काम कर रहा है। मोबीक्विक से इसका कोई लेना देना नहीं है, आपके फ़ोन में हो ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप नंबर डालेंगे, ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पे, वो ओटीपी डालेंगे और सबमिट करेंगे इसको, तो आपके सामने एक ये स्क्रीन आ जाएगी। अभी ओटीपी डल रहा है, ओटीपी आया नहीं है, ओटीपी आ जाता है तो ये आगे चलेगा। ओटीपी आ गया, मैं ओटीपी डाल रहा हूँ, ये ओटीपी डाल रहा हूँ, ये आ गया ओटीपी six three four three four five. ये मैंने ओटीपी डाला और अब ये स्क्रीन आ जाएगी मेरे सामने पेमेंट के लिए। ओटीपी ले रहा है वो, ओटीपी ले लिया, ये स्क्रीन आ जाएगी। इसका हमें स्क्रीनशॉट लेके रखना है, इस स्क्रीन का, ये वाली स्क्रीन का स्क्रीनशॉट हमें लेना है। और यहाँ पे नीचे जो वी पी ए लिखा है वहाँ पर हम डालेंगे अपनी U P I I D. एक सौ दो रुपये ट्रांसफ़र करने के लिए हम यहाँ डालेंगे अपनी U P I I D. मैंने वहाँ क्लिक किया तो एक रिक्वेस्ट जनरेट होगी पेमेंट के लिए और वो आपके यू पी आई पे चली जाएगी। मैंने यहाँ फ़ोन पे यूज़ करा है तो ये मेरी रिक्वेस्ट जाएगी फ़ोन पे पे। तो अब मैं यहाँ से फ़ोन पे पे जाऊँगा और यहाँ पे देखिए फ़ोन पे पे मेरे पास रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्टेड बाय मोबीक्विक, एक सौ दो रुपये मैं इसको सेंड कर दूँगा एक सौ दो रुपये अपने अकाउंट से। और वाप यहाँ पे मेरी पेमेंट अभी चल रही है प्रोसेसिंग, जैसे ही सक्सेसफुल हो गई पेमेंट मेरी सक्सेसफुल हो गई यहाँ दिखा रहा है। मैं अब यहाँ से वापस जाऊँगा CoinDCX पर। यहाँ पर अभी कंफर्मेशन ले रहा है, अभी हुआ नहीं है। देखिए अपने आप ही हट जाएगा यहाँ से, waiting for payment confirmation, payment successful अपने आप आ गया, ये हट जाएगा और ये मुझे ले जाएगा वापस CoinDCX के होम पेज पे। यहाँ पे हम गो टू वॉलेट पे क्लिक करेंगे तो ये होम पेज पे ले जाएगा मुझे।
यहाँ पेमेंट पेंडिंग आ रहा है, कोई बात नहीं, आप गो टू वॉलेट पे क्लिक करेंगे ये आपको होम पेज पे ले जाएगा, जहाँ हम देख पाएंगे हमारी पेमेंट आई है या नहीं आई है। क्योंकि हमारी सक्सेसफुल हो गई है पेमेंट, तो यहाँ पर पेमेंट हमारे को वॉलेट में नज़र आएगी एक सौ दो रुपये। गो टू वॉलेट पे क्लिक किया, ये मेरी इन्वेस्टमेंट दिखा रहा है। अभी मैं जा रहा हूँ होम पे। होम पे मैंने होम पे किया तो देखिए ऐड फंड के अंदर एक सौ दो रुपये दिखा रहा है और मेरे पास एक सौ दो रुपये यहाँ पर आ चुके हैं। अब इन्हीं एक सौ दो रुपये से मैं कुछ परचेज़ करूँगा यहाँ प्राइस पे जाके। देखिए होम के बगल में प्राइस है, वहाँ मैंने क्लिक किया और यहाँ ऊपर सर्च बार आ गई। यहाँ पर मैं टाइप करूँगा शीबा इनू। मैंने यहाँ शीबा इनू टाइप किया, एक कॉइन आ गया, उस पर बाय पे क्लिक किया। हंड्रेड रुपीज़ के हमने बाय कर रहे हैं, हंड्रेड रुपीज़ यहाँ रुपीज़ में डालेंगे और स्वाइप करेंगे बाय करने के लिए। राइट पे किया स्वाइप, ये आ गए हंड्रेड रुपीज़ के शीबो कॉइन। तो अब मेरी टोटल इन्वेस्टमेंट हो गई है दो सौ रुपये में, जो कि मुझे मिली है हंड्रेड रुपीज़ के Bitcoin के रूप में और हंड्रेड रुपीज़ शीबो कॉइन के रूप में। हमें इतना ही काम करना है। ये हमारे सामने आ गया है। बहुत इजी प्रोसेस है, इतना ही प्रोसेस करना है हमने। अब एक इसका हमें स्क्रीनशॉट देना होता है, सबसे लास्ट में अकाउंट पे जाके इसका स्क्रीनशॉट देना है। तो।